क्या होने वाला है छोटी सरदारनी के आने वाले एपिसोड में चलिए जान लेते हैं एपिसोड में हम देखते हैं कि परम और करन जो है वो राजवीर को शगुन देते हैं और कहते हैं कि सहर हमारा दिल है और आज से तुम हमारी धड़कन हो आगे हम देखते हैं कि परम जो है वो राजवीर को अपने पापा सरब जित का दिया हुआ कड़ा देता है वहाँ पर राजवीर की दीदा कहती है कि आज से तुम हमारी हुई इस घर की हमारे भाई की और मेरी भी वहाँ पर हम देखते हैं कि कुनाल से मिलने वो बंदा जाता है जिसके पास कुनाल ने सहर के नाम एक चिट्थी भेजी थी वो आदमी कहता है कि सहर ने कुडाल को उसे भूल जाने के लिए कहा है कुनाल शौक्ट रह जाता है और पोच्टा है कि आप लोग हो कौन तब वो आदमी कहता है कि हम गिल साहब के बंदे हैं और हमें एरपोर्ट से तुम्हें यहाँ डालने के लिए परम और करन ने कहा था कुनाल यह सुनकर तूटकर बिखर जाता है वहाँ पर हम देखते हैं कि राजवीर गुसे में होता है और वो अपने दीदा से जवाब मांगता है कि कैसे आया सहर का रिष्टा हमारे लिए दीदा कहती है कि करन और परम उनके पास आये थे और उन्होंने कहा कि उनके फैक्टरी के आग का केस कोट में चला गया है और वो उन्हें इस केस से बचा ले दीदा आगे कहती है कि उन्होंने कहा कि रिष्टा जोड लेते हैं राजवीर कहता है कि आपको मना कर देना चाहिए था क्योंकि परम और करन ने प्रैशर में आकर ये सब कहा होगा राजवीर जो है वो अपनी दीदा के पास गिर गिराता है कि करन और परम को प्लीज बचा लो दीदा राजवीर की आँखों में आसु नहीं देख पाती और कहती है कि वो केस दबा देगी वहाँ पर निखिल कहता है कि दीदा तुम्हारे प्यार के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी देने जा रही है तो सोच एक बार दीदा के बारे में भी वहाँ पर सहर का कॉल आता है राजवीर को और वो कहती है कि प्लीज किसी से कुछ मत कहना भी बस रोका हुआ है और हम इसके आगे नहीं बढ़ेंगे प्लीज कुनाल मिलने तक ये नाटक जारी रखना वो राजवीर को कहती है कि एरपोर्ट के सीसी टीवी चेक करते है राजवीर भी फिर दीदा से नाटक करता है सहर से रिष्टे के लिए और शादी के लिए वो तयार है राजवीर फिर दीदा से कहता है कि इमिग्रेशन वालों के हिसाब से कुनाल अम्रिस सर आया था लेकिन आपने जो लिस्ट दी उसमें कुनाल का नाम नहीं था ऐसा क्यूं दीदा कहती है कि तो इतनी टैंशन क्यूं ले रहा है बस दूर रहे इन सब से राजवीर कहता है कि उन्वाल के साथ किसी की जुड़ी हुई है वहाँ पर सहर भी आगे के फंक्शन्स के बारे में परम और करन से बाते करने लगती है करन और परम भी कहते हैं कि खान से लेकर कपूर्स तक सब को नचाहेंगे तुमारी शायदी पर वहाँ पर हम देखते हैं कि राजवीर की दीदा कहती है सहर और राजवीर की सगाई कल ही होगी क्यूंकि इस इमिग्रेशन वाली ने सब गड़बड कर दिया है राजवीर को पता चल गया है कि कुनाल अम्रिसर आ गया है और ये सहर जिद की पक्की है कुनाल उसका प्यार ही नहीं बलकि उसकी जिद भी है वो उसे ढूणने के लिए सब कुछ करेगी दीदा कहती है कि सगाई की बात उन लोगों को आखरी मूमेंट पर पता चलनी चाहिए ताकि सहर को अपना दिमाग लगाने का वक्त ही ना मिले दीदा यहाँ पर मासी जी और मास्टर जी का जिक्र करती है मतलब अब हमें शो में नई एंट्रीस देखने को मिलेंगी तो आप हमें कॉमेंट सेक्शन में बताईए कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा और जिस तरीके से कहानी चल रही है ऐसा लग रहा है कि सहर की शादी राजवीर के साथ ही हो जाएगी आप क्या चाहते हैं किस के साथ हो सहर की शादी कुनाल या राजवीर हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और तमाम अपडेट्स के लिए देखते रही है बॉलिवड स्पाई